ग्राम तेड़ा के कोटेदवार द्वारा वित्रित किया गया राशन जिला हमीरपूर के बलोग सुमेरपूर के ग्राम तेड़ा में कोटेदार द्वारा सभी राशन काड़ धारकों को मुख्ट में किया गया वित्रन राशन जहां तक काड़ धारकों ने बताया कि महीने में दो बार राशन बाटा गया है जिसमें पहली बार जिनके पास श्रमिक कार्ड हैं उनको मुक्त में प्रतियों ने 5 किलो राशन जिस पर 3 किलो गेहूं और 2 किलो चावल जिस पर ग्राम टेड़ा के कोड़ेदार का कहना है कि महीने के दूसरे बार राशन वित्रित कर रहे हैं उसमें केवल चावल ही आया है और उसके साथ एक साबुन भी दे रहे हैं उसी तरफ कायट धारकों का कहना है कि चावल के साथ गेहूं क्यों नहीं दिया जा रहा है महीने में प्राविधान सरकार दोरा ये बनाया गया है कि महीने में दो बार राशन बांटा जाए है हुआ हुआ है था है तो उसमें महीने में एक बार आपको क्या मिला करिश से अब च्विशन हिघान और दुबार में आपको क्या मिल अब ऑर दुबारा में पर यूनिटिश्या जाओल है मर में जाँन गया हुआ है तो आपको नाम प्राशन मिल रहा है क्या मिला आपको मिले गावाएं नहीं इसके पहले कुछ आपको मिला क्या मिला तो आपको नाम क्या है अच्छा कुछ लोगों कहना है कि गेहूं भी बाटा जा रहा था नहीं गेहूं का कोई प्राबदान नहीं गेहूं नहीं अभी गेहूं पहली तारिक से प्रिचा दूरू जाए आचाँ जी